इस वीडियो में हम सिखेंगे एक से लेकर साथ की गिंती की बीच में इस प्रकार से अरेंजमेंट करके लिखे जो खत तुझे वो तेरी आद में काफी सुपर हिट ओल्ड एवर ग्रिन सॉंग जिसे हम सीखेंगे अपने कीबोर्ड की उपर आपको मैं समझाने की कोशिश करूँगा कि आप एक से लेकर साथ की गिंती की बीच में आसान तरीके से किस तरीके से इस गाने को बजा सकते हो और सीख सकते हो काफी बहतरीन अंदाज में ठीक है तो शुरूआत करते हैं सबसे पहले मैं आपको एक एक लाइन इस गाने की प्ले करके बताऊंगा और आपको बताऊंगा दिरे दिरे आपने तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा कि आप किस तरीके से इसको बजा पाएं वीडियो को एंड तक देखते रहेगा और भी कैसे जान करें होंगी इसलिए आप मिस ना करें इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से जरूर देखते रहेगा ठीक है शुर 3, 4, 5, 6, 7 हो गया तो यह क्या हुआ फिल ठीक है तो देखो इसमें देखो सब में अलग-अलग octave है एक अलग-अलग octave है जिसमें यहाँ पे नीचे की तरफ आवाज मोटी होती है बीच में ठीक है तो यह हमारा वन हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा माइनस वन ओके तो यह एक छोटा सा कॉंसेप्ट था होप यहाँ पर आपका clear हो गया हो शुरुआत से सीखते हैं लिखे जो खत तुझे वह तेरी याद में ठीक है तो गाने की जो पहली लैन है करते हैं उसके बाद में नेक्स लाइन पर हम जाते हैं तो यहां से वन से शुरुआत होगी लिखे जो खत तुझे ठीक है यहां से स्टार्टिंग होगी उपर यहां पर नोट्स आ गए होगे ठीक है तो किस तरह किस तरह वहमें किस तरह होगी कि ऐसा तरह कि किस तरह वहमें होगी वहां से यम händal को जाटार्टग़ कैंदे सब्सक्रार कम किस करेकела लेकिन है हम इन त्थर और जोत्तार अब कुसरा आपको पर नोटेशन आघ़्ए हो कफी आसान तरह किस एक बार दीरेह को लिखे जो खत तुझे हां तेरी याद में वन टू थी टू फोर थी वन टू थी टू फोर थी ठीक है तो होब आपके जो पहले लाइने या तक प्लीर होगी ओभी और इसलिए अगर आप यूट्यूब पर सच्छ करके और इसलिए गाने को ढूंड़ो के तो सेम इस तरह आप साथ साथ में मिला मिला के प्ले कर सकते हो ठीक है इसके बाद में जो गाने की next line है वो किस तरह वो तेरी याद में वो सेम इसी प्रकार का होगा ठीक है वो भी सेम इसी प्रकार का इसके बाद में अगली line है हजारों रंगल के नजारे बन गए ठीक है किस तरह फिर नजारे बन गए ओके तो पहले सीखते हैं हजारों रंगल के उसके बाद में नजारे बन गए ठीक है तो किस तरह 1, 2, 3, 4, 5 पांस रोका यूजर है 1, 2, 3, 4 और एक 5 हजार और अंगर के किस तरह हजार और अंगर के 2, 3, 4, 6, 4, 5 इसके बाद में किस तरह यहाँ पर देखता है 5, 6, 7, 1, 6, 7 5, 6, 7, 1, 6, 7 न जारे बन गए अंजानो रंग के न जारे बन गए ओके इसके बाद में वापस जो हमरा अगला पैटन होगा सवेरा जब हुआ वो फूल बन गए फिर बाद में सेम जो रात आई तो सितारे बन गए इसके बाद में सेम लिखे जो खत तुझे वाला पैटन वापस शुरुआत हो जाएगी तो यहाँ पर आपका जोहाँ तक मैंने उपर नोड आपको बता दिये नहीं समझे मैं तो वीडियो को पोस्ट कीजिए या फिर कुछ भी कहीं पर बीकुछ दिकत तो वीडियो को पीछे जाके देखिए और अगर आपको एकदम फिर पर्फेक्शन लाने यहां से आप एकदम सीख जाएंगे और अगर फिर भी आपको एकदम लास्ट में फाइनल टेस्ट लाना हो तो फिर वाद में वीडियो को ठीक है उसके साथ साथ बजे जिससे आपको टाइमिंगा एकदम पर्फेक्ट हो जाएगा फिर पूरा गाना आप कभी नहीं बूलोगे ठीक है तो होप आपको जो स्टार्टिंग का पार्ट है कंप्लेट हो गया होगा फिर पूरे स्टार्टिंग के पार्ट को एक दफाप फिर से प्ले करते हैं और फिर बढ़ते हैं अंत्रे की तरफ ठीक है इस तीन ही पैटन था एक्चली बाकी सेम चीज़ सभी रिपीट हो रही है मेलोडी तो आप देखते हैं अंत्रा कि अधाइब है यह जो अंत्रे की जो पहली लाइन है कोई नगमा कहीं गुंजा कहां दिल ने यह तूँ आई ठीक है तो यह सेम पैटन दो बार सेमी इसी प्रकार की मेलोडी में प्ले होगा एक एक लाइन प्रफिर सबको साथ मैं मिला के फिर बजाएंगे ठीक है तो पहली लाइन एक बार किस तरह अगर हम नोट की बात करें तो यहां से शुरुआ दोगी इसके बाद में जो नेक्स लाइन है वो किस तरह आ फ 923 4ं जैसे यहां पर मनें इस तरह प्रेटन बताया है ति यह प्रकार से यहां पर जो मारा रखे अ 죄 W यहां पर क्या था 7 ओके तो यहां पर क्या हो जाएगा या इस त सcc प्लस तो यहां पर यह क्या हो जाएगा प्लस सिक्स ओके क्लियर तो किस तरह ठीक है किस तरह नोट के साथ अगर हम देखे तो तुटू तुटू तूटू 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 सेवन इसके बाद में जो हमरी नेक्क लैन हो किस तरह मैं यह समझा कि तू सर्माई ठीक है किस तरह ठीक है वन वन टूटू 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 काफिश अंदर क्लियर इसके बाद में हमारी नेक्स लाइन कहीं खुश्बू कहीं बिख्री लगा ये जुल्प लहराई लास्ट लाइन इसंद्रेगी क्लियर काफिश अंदर इसको अगर हम नोट के हिसाफ से देखें तो किस तरह यहां से सेवन से सुरुआ दोगी प्लस सेवन से पांच बार प्लस सेवन किस्तर वाइन फिरिश तरह वन टू टू ट्री पूर फूर खुर फूर फॉर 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 फजिश टीक है मा इसके बार में वापस से मूई हमारा पैटर्स होप तो क्लियर आपका या तक कंप्लिट हो गया और इसी प्रकार से गाना अगे कि तरह बढ़ेगा जो मारा अगला अंत्रा है जो अगला अंत्रा है फीजी रंगी अधा रंगी ये जटलाना ये सर्माना सेम इसी प्रकार कांध्रा जो हमने बीड़े किया उसी प्रकार से होगा ठीक है और जुकह वेसरी गाजे को सुनी उसके सार रायरिय को आप आसानति से this amazing गाने को प्लेई कर सकेंगे अगर मैं आपको एक और टिप दूँ कि आप किसी भी गाने को कहीं से प्ले करें कि देखो वो भी काफ्यासा ने जैसे हमने यहां से देखा लिखे जो ख़त तुझे किस प्रकार था ओके तो आपने पैटर्न आपको समझ में आ गया है जैसे हमें पता से लिए है फिंगर मुमेंट किस प्रकार दी ओके तो अब शुरुवात कहां से हो यहां से होगी अगर हम कहीं से भी रेंडम सुरुवात करें एक सुरू नीचे की तरफ कर देखो किस तरह होगा किये इसी प्रकार से मैं आपको समझाने की पुश्चित कर रहा था जैसे अमने यहां से प्ले किया उसी प्रकार से एक सुर नीचे हो जाएगा तो बस होई सेम सभी सुर एक एक सुर नीचे चल जाएगे और इसी प्रकार से पूरा गाना आसान इसे प्ले हो जाएगा ठीक ह तो होप अगर आपने हाग तक वीडियो देखा है तो खूब खूब धन्यवाद कि आप इतना समय दिया है इस नियुक्ट जैसा भी आपको वीडियो लगा मेरे को नीचे कमेंट करके जै मता दी और अपना ध्यान रगे ठीक है?